हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका एक बार फिर से English Learning Center पर, जहाँ आप सीखते हैं इंग्लिश इजी वे में। आज आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही यूज़फुल वोकेबलरी, जो कि है दालों के इंग्लिश में नाम। दाल हम सभी खाते हैं, सभी को इनके हिंदी में नाम पता होंगे, लेकिन इंग्लिश में हो सकता है सभी लोगों को इनके नाम ना पता हो। तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है। वीडियो को एंड तक देखें प्लीज़, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि दाल को इंग्लिश में क्या कहते हैं। दाल को इंग्लिश में कहते हैं पल्स या लेंटिल। अब बात करते हैं कि अरहर की दाल या तुअर दाल को क्या कहती हैं। अरहर की दाल या तुअर दाल को कहती हैं पिजन पी या रेड ग्राम दाल। पिजन पी या रेड ग्राम दाल। ये दाल मोस्टली सभी की फेवरेट होती है। नेक्स्ट है पीली मूंग दाल। पीली मूंग दाल को इंग्लिश में बोलते हैं स्किंड दाल। इसे धुली मूंग दाल भी बोलते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस होती है, इसे इंग्लिश में बोलते हैं स्किन दाल। नेक्स्ट है हरी मूंग दाल, मतलब छिलके वाली दाल, या बोल सकते हैं छिलके वाली मूंग दाल। इसको बोलते हैं split green gram. Split green gram, हरी मूंग दाल या छिलके वाली मूंग दाल। नेक्स्ट है, इसे बोलते हैं साबित मूंग या मोठ दाल। ये मूंग की दाल ही होती है जो कि दो पार्ट्स में डिवाइडेड नहीं होती। इसे बोलते हैं ग्रीन ग्राम या होल मूंग बीन्स। ग्रीन ग्राम या होल मूंग बीन्स। नेक्स्ट है साबित मसूर या खड़ी मसूर। कुछ इस तरह की दिखती है जैसे पिक्चर में दिख रही है। ये मसूर की दाल होती है जो कि टूटी हुई नहीं होती। इसे बोलते हैं ब्राउन लेंटिल। ब्राउन लेंटिल, साबित मसूर या खड़ी मसूर। नेक्स्ट है मसूर की दाल। ये धुली हुई होती है और टूटी हुई होती है। इसे बोलते हैं रेड लेंटिल। साबित मसूर, ब्राउन लेंटिल और जो मसूर की दाल होती है उसे बोलते हैं रेड लेंटिल्स। नेक्स्ट है साबित मसूर दाल या मलका की दाल। साबित मसूर दाल जिसको मलका की दाल भी बोला जाता है उसे बोलते हैं whole red lentils. Whole red lentils कुछ इस तरह की दिखती है जैसी पिक्चर में है। नेक्स्ट है उड़द या काले उड़द, इसको बोलते हैं ब्लैक ग्राम। ये जो उड़द की दाल होती है वही होती है, बस ये टूटी हुई नहीं होती है और छिलके सहित होती है। इसको बोलते हैं black gram. Black gram. Next है उड़द दाल। पिक्चर में देख रहे होंगे आप, इसकी खिचड़ी वगैरह भी बनती है। इसको बोलते हैं split black gram. Split black gram ये दो पार्ट्स में टूटी हुई होती है। जो उड़द होते हैं उसको दो पार्ट्स में तोड़ दिया जाता है, उसे बोलते हैं उड़द की दाल यानी कि split black gram. Next is धुली उड़द की दाल। ये उड़द की जो दाल होती है उसी को धो दिया जाता है, इसका छिलका हटा दिया जाता है, इसे बोलती हैं white lentil. White lentil. Next है कुल्थी दाल। कुल्थी दाल जो कि पिक्चर में देख सकते हैं आप, इस तरह की होती है। इसको बोलते हैं हॉर्स ग्राम। हॉर्स ग्राम, कुल्थी दाल को हॉर्स ग्राम बोला जाता है। नेक्स्ट है राजमा, ये सभी का फेवरेट होता है राजमा। स्पेशली पंजाबी राजमा होता है, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। इसको बोलते हैं kidney beans. Kidney beans, rajma को इंग्लिश में किडनी बीन्स बोला जाता है। नेक्स्ट है लोबिया। लोबिया को दाल की तरह चावल के साथ भी खाते हैं और इसको हम चाट की तरह भी खाते हैं। इसको इंग्लिश में बोलते हैं ब्लैक आइड पीस या ब्लैक आइड बीन्स या cow peas. Black eyed peas, black eyed beans या काउ पीस। नेक्स्ट है काबुली चना या छोला। छोले भटूरे के साथ जो छोले खाए जाते हैं उसको काबुली चना बोलते हैं, इसको बोलते हैं चिक पीस, चिक पीस। नेक्स्ट है काला चना। काला चना जो हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस होता है, इसको बोलते हैं black chickpeas. Black chickpeas, काला चना को इंग्लिश में ब्लैक चिक पीस बोलते हैं। नेक्स्ट है चना दाल। चना दाल इसके बारे में भी सभी लोग जानते हैं। चना दाल क्या होती है, इसको बोलते हैं चिकपीस स्प्लिट। चिकपीस स्प्लिट। चने को जब स्प्लिट कर दिया जाता है तो जो दाल बनती है उसे बोलते हैं चना दाल, यानी कि चिकपीस स्प्लिट। नेक्स्ट है सेम। सेम का जो बीज होता है जिसको हम दाल की तरह भी खा सकते हैं और इसको हम सब्जी की तरह भी खा सकते हैं, इसको बोलते हैं लाइमा बीन्स। लाइमा बीन्स। तो ये था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।